हेलो बच्चों, welcome to doctors adda. मेरा नाम है भारती और मैं आपकी zoology एजुकेटर हूँ। आज इस वीडियो में आपके लिए बहुत एक इंपॉर्टेंट सेशन आने वाला है, जहां पर हम लोग बात करते हैं कि zoology का पूरा सिलेबस हम लोग कैसे एक साल में कवर करेंगे, प्लस हम लोग कैसे 180 बाय 180 zoology में स्कोर कर सकते हैं। अगर neet 2024 के एग्जाम की बात करी जाए बच्चों, तो यहाँ पर हमें दिखता है कि पेपर बहुत ईजी आया था, मैच the following ज़्यादा आए थे और मैच the followings में से भी अगर आप एक कर ले रहे थे तो आपका आंसर आपको मिल गया था, है ना। अब ज़रूरी नहीं है हर बार पेपर ईजी आए, तो हमारी एक पूरी स्ट्रैटेजी मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ जिसमें आपके स्कोर zoology वाले पोर्शन में 180 में से 180 आ सकते हैं, ठीक है। कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी बताऊंगी और प्लस प्रायोरिटी भी बताऊंगी कि आपको कौन से चैप्टर को बहुत ज्यादा प्रायोरिटी देनी चाहिए, क्योंकि कुछ चैप्टर्स का वेटेज ज्यादा है, ये आप लोग को भी पता है, लेकिन छोड़ना हमें कुछ भी नहीं है, है ना, ठीक है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं अपना one year plan जो आप लोग फॉलो कर सकते हो, और अगर आप फॉलो करोगे तो ये मेरी गारंटी है मेरे बच्चों कि आपके 180 में से 180 आएंगे ही आएंगे, नो डाउट इन this, ठीक है। तो यार स्टार्ट कर लेते हैं। अब जब हम लोग आ, देखो 180 में से 180 लाने के लिए सबसे पहली चीज जो हम लोगों ने करी है, हम लेके आए हैं आपके लिए वन neet खजाना, जिसमें आपको रिकॉर्डेड लेक्चर्स मिल जाएंगे प्रीवियस बैचेस के, और आप ये जो बैच है वन neet खजाना आप ले सकते हो by using the code doctors. आप यूज करोगे तो यहाँ पर आपको ये वन neet खजाना मिल जाएगा, ठीक है। अब बहुत इंपॉर्टेंट है यार, देखो मतलब हम लोग इसको यूज कर सकते हैं कैसे, मतलब मान लो कि आपको आज मैं कुछ और टॉपिक पढ़ा रही हूँ लेकिन आपको किसी और टॉपिक में पढ़ना है। अब वो टॉपिक आपको जो पढ़ना है वो मैं आपको बाद में पढ़ाऊंगी, लेकिन आपको उस टॉपिक में कुछ पढ़ना है तो आप इन रिकॉर्डेड लेक्चर्स से आप ये टॉपिक पढ़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर हो जाता है वन neet खजाना, आप कैसे ले सकते हो। ये जो वन neet खजाना है, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि ये फ्री है for Sankalp Bharat app users. आप वहां पर जाओगे आपको लिंक मिलेगा, फिर आपको अड्डा की ऐप में ये आपको क्या मिलने वाला है, डॉक्टर्स कोड यूज करके ये पूरा का पूरा जो आपका वन neet खजाना है आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिलने वाला है, ठीक है। अब यार देखो, अब ये तो बिल्कुल फ्री है, है ना, लेकिन अब हम लोग आ जाते हैं, कभी-कभी ऐसा होता है कि हमें हमारे पास सारे रिसोर्सेज होते हैं लेकिन फिर भी हम लोग अपना गोल अचीव नहीं कर पाते हैं, क्योंकि वहां पर कमी होती है अपने आप को ट्रस्ट करने की, कंसिस्टेंसी से काम करने की। तो वो सारी स्ट्रैटेजीज हम लोग यहाँ पर देखेंगे जो आपको इस एक साल के लिए फॉलो करनी है रिलीजियसली, ताकि आपके 180 बाय 180 zoology में आ सके, ठीक है। अब यार देखो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये है कि जो बच्चा ड्रॉपर है ना, वो अपना एक साल दे रहा है इसके लिए, है ना, वो अपना पूरा एक साल दे रहा है। और जो बच्चा ट्वेल्थ में है उसके पास दो दो चीजें हैं उसको बोर्ड्स के लिए भी पढ़ना है, उसको neet के लिए भी पढ़ना है, ठीक है। तो दोनों के लिए मैं आपको एक चीज बताना चाहूंगी। तो सबसे पहले तो यार ये ट्रस्ट करो कि आप कर सकते हो, चाहे आप ड्रॉपर हो, चाहे आप ट्वेल्थ वाला बच्चा हो, है ना। ट्वेल्थ वाला बच्चा ये सोचता है कि यार पहला ही अटेम्प्ट है, कैसे होगा। क्यों नहीं होगा भाई, तुम्हारे सारे टॉपिक्स बिल्कुल फ्रेश है, है ना। तो यार तुम भी कर सकते हो और ड्रॉपर वाला बच्चा दोनों ही ये क्लियर कर सकता है एक ही बार में neet, ठीक है। तो सबसे पहली क्या है, सबसे पहली स्ट्रैटेजी है कि खुद पे भरोसा रखो और इस प्रोसेस पे, इस एक साल पे प्रोसेस पूरा भरोसा रखो। क्योंकि होना क्या है यार, देखो हम लोग जब स्टार्ट करते हैं ना कुछ चीज, उस समय हमारा जो कंसिस्टेंसी लेवल होता है वो भी बहुत ज्यादा होता है, हमारी डिटर्मिनेशन वो भी बहुत ज्यादा होती है। लेकिन धीरे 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 ये जो चीजें हैं ना ये कम होने लगती है और एक पॉइंट के बाद मिड ईयर में या उससे थोड़े बाद हम लोग बिल्कुल हार मान के बैठ जाते हैं कि यार होगा ही नहीं हमसे, है ना। तो ये चीज हमें सबसे पहले अपने आप के अंदर बंद करनी है, हमें हार माननी ही नहीं है। हमें इस पूरे एक साल पे, इस पूरे प्रोसेस पे और खुद पे भरोसा रखना है। बिना भरोसा करे ये तो नहीं हो पाएगा, है ना। तो खुद पे भरोसा रखोगे तो सारी चीज line by line, line by line आपको मिलती जाएगी, ठीक है। अब यार नेक्स्ट चीज, पढ़ना कैसे कैसे है ये आपको देखना है। देखो सबसे पहले तो आप जहां से भी लेक्चर्स ले रहे हो, जहां से भी आप अपनी neet की तैयारी कर रहे हो बच्चों, तो लेक्चर्स रेगुलरली अटेंड करने हैं, क्योंकि अगर लेक्चर्स रेगुलरली अटेंड नहीं करोगे तो क्या होगा, पेंडेंसी बढ़ती जाएगी, है ना। ऐसे एक पाइल सा इकट्ठा हो जाएगा और एंड में ये पाइल कभी कंप्लीट नहीं हो पाता, है ना। इसलिए आपको कोशिश करनी है कि लेक्चर्स आप लोग बिल्कुल रेगुलरली अटेंड कर रहे हैं, ठीक है। अब लेक्चर रेगुलरली अटेंड करने के बाद आपको क्या करना है, आपने आज लेक्चर अटेंड करा है ना, मान लो आपकी सुबह क्लास थी ग्यारह से बारह पैंतालीस तक आपकी क्लास थी, तो आपने सुबह सुबह लेक्चर अटेंड कर लिया। अब क्या करोगे, अब आपकी दूसरी क्लास के और उस क्लास के बीच में टाइम है, उस समय अपने नोट्स कंप्लीट करा लो। नोट्स देखो, टीचर जब पढ़ाएगा वो भी नोट्स बना रहा होगा, उस समय भी नोट्स बनाओ। अब कुछ चीजें जो छूट गई हैं वो आप तब क्लास के बाद बना सकते हैं, तो अपने नोट्स कंप्लीट करिए। नोट्स कंप्लीट करने के बाद जब हम लोग अपनी एनसीईआरटी का महत्व अगर हम लोग बात करें यहाँ पर यार, zoology में या बायोलॉजी में अगर मैं कहूं एनसीईआरटी का बहुत महत्व है, है ना, क्योंकि इस बार भी एक भी क्वेश्चन एनसीईआरटी के बाहर आया ही नहीं है मेरे बच्चों। तो एनसीईआरटी पढ़नी बहुत जरूरी है, यानी कि इस एक साल में आपको अपनी दोनों एनसीईआरटी, चाहे वो इलेवेंथ की हो चाहे वो ट्वेल्थ की हो, है ना, दोनों एनसीईआरटी कम से कम दस से पंद्रह बार पढ़ लेनी है, दस से पंद्रह बार उसका रिवीजन हो जाना चाहिए, ठीक है। तो जैसे ही लेक्चर खत्म हुआ, नोट्स बना लिए, नोट्स बनाने के बाद आप सबसे पहले अपनी एनसीईआरटी रीड करोगे कि आज मैम ने ये वाला पॉइंट पढ़ा लिया था, ये वाला टॉपिक पढ़ा लिया था, मैं थोड़ा इसकी एनसीईआरटी पढ़ लेता हूं। और एनसीईआरटी ऐसे पढ़ोगे कि एनसीईआरटी की फुल स्टॉप भी इंपॉर्टेंट है, ये समझ के पढ़ना है ना, एनसीईआरटी की फुल स्टॉप भी इंपॉर्टेंट है।
अब बायोलॉजी है, zoology है, zoology में यार डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, चाहे वो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हो, चाहे वो ड्रग्स के डायग्राम हो, तो डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आपको बहुत ज्यादा मिलेंगे। इस साल मसल्स का डायग्राम आया है, तो यार वो डायग्राम की जरूर प्रैक्टिस करना, क्योंकि कभी-कभी हम, हमें एग्जामिनर कैसे देता है पेपर में, डायग्राम में लेबलिंग दे देगा कि लेबल करो, हमें बोल देगा कि लेबल करो, लेबल करने के बाद तुम ये बताओ कि कौन से लेबलिंग का हमने सही फंक्शन बता रखा है, या ऑड वन आउट बताओ। तो डायग्राम्स भी इस तरह से पढ़ने हैं कि कुछ भी छूटे ना। इसलिए मैं कहती हूं एनसीईआरटी की फुल स्टॉप, एनसीईआरटी का कॉमा भी इंपॉर्टेंट है। तुम्हें पता होना चाहिए कि इस डायग्राम में क्या था, इस सेंटेंस में क्या था, तो इस तरह से आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, ठीक है। नेक्स्ट चीज अगर हम लोग बात करें, डायग्राम के बाद एनसीईआरटी पढ़ने के बाद हर चैप्टर से कम से कम 250 क्वेश्चंस लगा लो, है ना। 250 क्वेश्चंस अगर आप लगा लोगे ना हर चैप्टर से, यानी कि सफिशिएंट अमाउंट ऑफ क्वेश्चंस आपने कर लिए हैं, है ना, वो कर लो, ठीक है। अब उसको करने के बाद फिर करो पीवाईक्यूज, है ना, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको करने हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का बड़ा महत्व होता है। महत्व क्या होता है, देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि उनसे हमें पता चलता है कि किस कंसेप्ट से सबसे ज्यादा क्वेश्चन आ रहे हैं, है ना। तो लास्ट 12 साल के, 11 साल के आपको क्या करने हैं, पीवाईक्यूज करने हैं। अब आपने क्या कर लिया है, चैप्टर के पूरे क्वेश्चंस कर लिए हैं, आपने पीवाईक्यूज कर लिए हैं। अब इन दोनों में आपसे गलतियां तो हुई होंगी, है ना, गलतियां तो हुई होंगी, तो उन गलतियों को सुधारने का मौका है। और सुधार कब सकते हो, जब आपको गलतियां पता चले, यानी कि आपको अपने आप को करना है इवैल्यूएट। इवैल्यूएट करने के बाद आपको पता चलेगा कि यार मेरा इस चैप्टर में से ये वाला टॉपिक मुझे अच्छे से नहीं हो रहा, तभी मेरे से क्वेश्चन नहीं बन रहा है, या मैंने ये वाली सिली मिस्टेक कर दी थी तो मेरे को इस चीज पे आगे से ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये सारी चीजें इवैल्यूएट करने के बाद आपको क्या करना है, आपको करना है रिवीजन। अब रिवीजन करने का क्या तरीका है, आपके पास साल भर है, आपका हर चैप्टर जैसे जैसे कंप्लीट होता जाए उसके शॉर्ट नोट जरूर बना लेना, है ना। शॉर्ट नोट्स यार आपको एंड में बड़े काम आएंगे, है ना। बिना शॉर्ट नोट्स के आ, मतलब बहुत पैनिक मोड क्रिएट हो जाता है। क्यों क्रिएट हो जाता है? क्योंकि फिर आपको एंड में रिवीजन के लिए पूरी एनसीईआरटी पढ़नी पड़ रही है, इतनी मोटे मोटे नोट्स आपको पढ़ने पड़ते हैं। तो वो स्किप करने के लिए आप अपने हाथ से अपने शॉर्ट नोट्स हर चैप्टर के बनाएंगे। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल आपने ह्यूमन रिप्रोडक्शन ले लिया, आपने इतना बड़ा सा पेपर ले लिया, उस पर एक तरफ मेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बारे में कर लिया, एक तरफ फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन के बारे में पढ़ लिया, गैमेटोजेनेसिस कर लिया, गैमेटोजेनेसिस के बाद आपने मेंस्ट्रुअल साइकिल, फर्टिलाइजेशन एक ही पेज पे बना लो, ताकि जब आप उसको खोलो तो आपके पास पूरा सार हो एक चैप्टर का, ठीक है। तो आप ये कर सकते हो, शॉर्ट नोट जरूर बनाना और रिवीजन भी करना है, शॉर्ट नोट्स बनाने भूलने नहीं है, ठीक है। ऑल्दो माइंड मैप के सेशंस आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे मिल जाएंगे, बट खुद के शॉर्ट नोट्स बनाए हुए ना ज्यादा समझ आते हैं। खुद जब मेहनत लगती है ना उसमें तो ज्यादा समझ आता है, हमें पता होता है कि यार यहां हमने ये लिखा है, तो वो चीजें दिमाग में भरती जाती है, ठीक है। अब आपने रिवीजन कर लिया है, रिवीजन करने के बाद यार टाइम टू टाइम आपको मॉक टेस्ट जरूर देने हैं, है ना। आपको पता होना चाहिए कि एग्जाम में बैठ के कैसा फील होता है, और खासकर उन बच्चों के लिए बोल रही हूं जो ट्वेल्थ में हैं, जो इस साल ट्वेल्थ में हैं और वो पहली बार neet का एग्जाम देंगे, है ना। तो मॉक टेस्ट आपको देना है। मॉक टेस्ट इसलिए बहुत ज्यादा जरूरी हो जाता है क्योंकि एक तो आपको पता चलता है कि यार मेरे को ये चार सब्जेक्ट है, इनको करने के लिए तीन घंटा बीस मिनट है, और जिसमें से मेरे को हर चैप्टर को एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ टाइम देना है, तो टाइम मैनेजमेंट हमें उसी मॉक टेस्ट से समझ आती है। अपनी गलतियां कि मैं जल्दबाजी में कहां सिली मिस्टेक कर रहा हूं, वो भी हमें उसी मॉक टेस्ट से जरूर समझ आती है। तो मॉक टेस्ट देना बहुत जरूरी है। मॉक टेस्ट दोगे, फिर से इवैल्यूएट करोगे और फिर करना है रिवीजन। देखो यार, रिवीजन इज द की, मैं बोल रही हूं रेगुलर रिवीजन होना चाहिए। हर पंद्रह दिन में यार एक रिवीजन का डे आप मार्क कर सकते हो कि यार मेरा इन पंद्रह दिन में जितना भी सिलेबस हुआ है zoology का, जितना भी सिलेबस हुआ है बॉटनी का, या किसी भी सब्जेक्ट का, मुझे इस पंद्रह दिन के बाद आज के दिन मुझे वो रिवीजन करना है। और जब वो ठान लिया है ना तुमने कि मुझे आज रिवीजन करना है, तो वो आज रिवीजन होना चाहिए। पेंडेंसी मत लाना, किसी भी चीज में पेंडेंसी अच्छा होता ही नहीं है, पेंडेंसी लानी ही नहीं है, ठीक है। तो हर चैप्टर के साथ आपको ये फ्लो फॉलो करना है, ठीक है, ये स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है। अब कुछ इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, इन सारी चीजों के अलावा कुछ बहुत इंपॉर्टेंट चीजें हैं, जैसे कि आपको अपना खुद का टाइम टेबल बनाना है, है ना। क्योंकि देखो एक टाइम टेबल मैं अगर आपको दे दूंगी, है ना, मतलब मान लो कि मैंने आपको एक टाइम टेबल दे दिया, है ना, अब मैंने वो टाइम टेबल अपने हिसाब से बनाया है कि मैं दिन में इस समय फ्री होती हूँ, या कोई बच्चा मैंने सोच के जब मैं स्टूडेंट थी कि यार मैं इस समय फ्री होती थी तो मैंने इस हिसाब से टाइम टेबल बना दिया, लेकिन क्या पता तुम्हारे फ्री होने का टाइम कुछ और हो। तो अपना खुद का टाइम टेबल बनाओ और उसको फॉलो करो। फॉलो तो करना पड़ेगा, बिना फॉलो करे आप नहीं कर पाओगे, है ना। आपको वो डेडिकेशन, वो डिटर्मिनेशन, वो फोकस्ड आपको होना पड़ेगा, आपको उस टाइम टेबल को रिलीजियसली फॉलो करना पड़ेगा। और मैं बोल रही हूं कि हर महीने का टाइम टेबल बनाओ, मैं ये भी नहीं बोल रही कि साल भर का आज ही बना के रख लो, नहीं यार, हर महीने या हर पंद्रह दिन का मैं बोलती हूँ कि हर पंद्रह दिन का टाइम टेबल बना लो कि अगले पंद्रह दिन मुझे ये करना है और पंद्रह दिन के बाद मुझे इस दिन रिवीजन करना है। उन पंद्रह दिन का रिवीजन का आपको टाइम टेबल बनाना है, उन पंद्रह दिन का आपको टाइम टेबल बनाना है और उसको फॉलो करना है, क्योंकि हर पंद्रह दिन में सिचुएशन चेंज होती जाती है, है ना। हमें थोड़ा अपना टाइम मैनेज भी करना आ जाएगा पंद्रह पंद्रह दिन बाद, तो हम लोग और चीजें ऐड कर सकते हैं। तो हर फिफ्टीन डेज का आप टाइम टेबल बनाओ।
अब टाइम टेबल बना रहे हो, ठीक है, टाइम टेबल बना लिया है, उसको फॉलो कर लिया है, लेकिन आपको हर रात ये डिसाइड करके सोना है कि मुझे अगले दिन क्या पढ़ना है, ठीक है। मैं इस टीचर से लेक्चर ले रहा हूं, ये टीचर कल ये पढ़ाएगी, तो मुझे इसके साथ साथ कौन कौन सी चीजें और करनी है, मुझे इसके टॉपिक कैसे पढ़ने हैं, मुझे एनसीईआरटी कैसे पढ़नी है, मुझे शॉर्ट नोट्स बनाने हैं। आपका रात को ये चीज डिसाइड होने हो जाना चाहिए कि मुझे अगले दिन क्या करना है, ठीक है। आपको फोकस रहना पड़ेगा, आपको कंसिस्टेंट रहना पड़ेगा इस एक साल, है ना। जीरो डिस्ट्रैक्शन भैया, सोशल मीडिया वीडिया सब भूल जाओ, जीरो डिस्ट्रैक्शन होना चाहिए इस एक साल, है ना। जीरो डिस्ट्रैक्शन यानी कि यार देखो, इंस्टाग्राम कुछ दिनों के लिए छोड़ दो, है ना, साल भर है यार, इस साल मेहनत कर लोगे ना तो फिर जिंदगी में मजे ही मजे, है ना। देखो यार मेहनत हमेशा करनी पड़ती है, लेकिन अगर ये पहली सीढ़ी पार हो गई ना तो कुछ अचीव हो जाएगा, है ना। तो यार जीरो डिस्ट्रैक्शंस रखनी है, जो गलतियां कर रहे हो उनसे सीखना है, ऐसा नहीं करना है कि गलतियों को कहीं बंद करके कबर्ड में रख दिया है कि यार मैंने तो गलती करी नहीं। एक्सेप्टेंस आपके अंदर होनी चाहिए कि यार मुझे ये चैप्टर नहीं आ रहा, है ना। अगर आपका कोई दोस्त पूछ रहा है तेरे को ये आता है, बोलो हाँ भाई नहीं आता मुझे, क्या पता वो तुम्हें समझा दे, है ना। ये चीज हो सकती है। एक्सेप्टेंस होनी चाहिए कि मेरी यहाँ गलती हो रही है, क्योंकि जब तक एक्सेप्टेंस नहीं होगी तब तक सुधरोगे नहीं। तो एक्सेप्टेंस इज द की, ठीक है। अब एक्सेप्टेंस इज द की, ये तब की बात है जब आपको पता हो आपकी गलती क्या है, और गलती को सुधारने के लिए हमें क्या चाहिए, हमें चाहिए रिवीजन, है ना। यार रिवीजन तो करना ही पड़ेगा। हर पंद्रह दिन में मैंने आपको बोल दिया है रिवीजन करना है, हर चैप्टर होने के बाद आपको रिवीजन करना है, हर टॉपिक के आपको रिवीजन करना है, रिवीजन रिवीजन और रिवीजन, ठीक है। zoology में या मैं कहूं बायोलॉजी में आपको रिवीजन करना पड़ेगा, आपको एनसीईआरटी बहुत बार पढ़नी पड़ेगी। एक टाइम आएगा कि आप एनसीईआरटी से बोर हो जाओगे, लेकिन उस समय खुद को ये चीज बोल देना कि मैं इस समय बोर नहीं हो सकता, है ना। मैं इस समय ये नहीं सोच सकता कि मुझे कुछ नहीं, मतलब मुझे सब आ गया है इस एनसीईआरटी का, मैंने सब पढ़ लिया है। क्योंकि ट्रस्ट मी, अगर मैं अभी भी एनसीईआरटी पढ़ू ना, कोई ना कोई एक ऐसी लाइन हो जाएगी जो मैं बोलूंगी यार ये तो मैंने पढ़ी ही नहीं थी। और आप जितनी बार एनसीईआरटी पढ़ोगे ना उतनी बार आपको कुछ नया मिलेगा, ठीक है। तो आपको एनसीईआरटी इतनी बार पढ़नी है कि कुछ छूटे ही ना, ठीक है। हर सब्जेक्ट को टाइम देना है, ऐसा बिल्कुल मत करना कि आप, आप अगर बायोलॉजी में अच्छे हो तो आप बायो ही बायो करे जा रहे हो, फिजिक्स केमिस्ट्री को देख भी नहीं रहे हो, ऐसा नहीं करना है, या वाइस वर्सा नहीं करना है। आपको हर सब्जेक्ट को डेली टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि यूजुअली ऐसा होता है कि मान लो आज से तुमने फिजिक्स तुमसे नहीं हो रही, तुमने पढ़नी छोड़ दी, तुमने चार दिन और नहीं पढ़ी, अब तुम्हारा लॉस हो रहा है। कैसे हो रहा है? चार दिन नहीं पढ़ी है, चार दिन जो पढ़ाया गया है वो भी नहीं आता, पिछला वाला भी भूल चुके हो, ठीक है। तो हर सब्जेक्ट को डेली टाइम देना है, जितने ज्यादा क्वेश्चन हो सके उतने ज्यादा क्वेश्चन बेटा जी आपको करने हैं, ठीक है। तो इस साल इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो कि रिग्रेट का टाइम ही ना बचे, है ना। वो बच्चे भी जो पहली बार neet देंगे और वो बच्चे भी जिन्होंने इस साल neet दिया होगा लेकिन किसी कारणवश उनके उतने मार्क्स नहीं आए होंगे, ठीक है, तो वो भी यार टाइम ही बाउंस बैक का है इस समय, तो हमें करना है बाउंस बैक, ठीक है। पूरी मेहनत लगा देनी है, पूरी की पूरी जान लगा देनी है इस एक साल। और ट्रस्ट मी, आप जब चाहे आप हमें कांटेक्ट कर सकते हो, आप हमें बता सकते हो कि मैम ये प्रॉब्लम आ रही है, I will be there, we will be there, ठीक है। हम हैं ही आपका सपना पूरा करने के लिए आपके साथ। अब मैंने आपको स्ट्रैटेजी बता दी, अगर आपको इस स्ट्रैटेजी का ऑलरेडी प्लान चाहिए, है ना, अगर आपको इस स्ट्रैटेजी का ऑलरेडी प्लान चाहिए तो हमारे doctors adda के ऐप पे आपको क्या मिल जाएगा, आपके दो बैचेस आपको मिलने वाले हैं। न्यूट्रॉन बैच जो है बच्चे वो आपके ड्रॉपर्स के लिए है और आपका इलेक्ट्रॉन बैच है क्लास 11th के लिए, यानी कि ये वो बच्चे हैं दो जो 2026 में neet देंगे, ठीक है। आपको अगर आप neet अड्डा के ऐप पे जाओगे, यानी कि अड्डा 24/7 के ऐप पे जाओगे, उधर पर आप neet वाले पोर्शन में जाओगे तो आपको ये वाले बैचेस दिखेंगे, न्यूट्रॉन दिखेगा और इलेक्ट्रॉन दिखेगा। आप बीबीएस कोड लगा के, है ना, बायोलॉजी विद भारती सिंह, ये कोड लगा के आपको 40% तक का डिस्काउंट मिल जाएगा पूरे बैच का, ठीक है। न्यूट्रॉन के लिए आपका फिर प्राइस हो जाएगा 3840 रुपीज और इलेक्ट्रॉन के लिए 3600 रुपए आपका प्राइस हो जाएगा, ठीक है। तो आप ये वाला कोड यूज कर सकते हो। अब मैं बोल रही हूं कि ये बैच लेना क्यों चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज इसलिए लेना चाहिए, एक बहुत अच्छी स्ट्रैटेजी प्लान हो रखी है इस बैच के लिए, ठीक है, कि हम लोगों ने पूरी ट्राई करी है कि यार 11th कंप्लीट कराएंगे, फिर रिवीजन का टाइम दिया जाएगा, फिर 12th कंप्लीट कराएंगे और 12th हमारी कंप्लीट हो जाएगी बाय 31 ऑफ जनवरी। उसके बाद भी आपके पास फरवरी बचता है, मार्च बचता है, अप्रैल बचता है, 3 महीने बचते हैं जिसमें हमें करनी है प्रैक्टिस। अब इस बैच में आपको मिल जाएंगी इंटरैक्टिव लाइव क्लासेस मिल जाएंगी, टेस्ट सीरीज तक मिल जाएंगी और टेस्ट सीरीज मिल रही है विद वीडियो सोल्यूशन, यानी कि जहां पर भी आपका क्वेश्चन मार्क जलेगा वहां पर आपको अपना वीडियो सोल्यूशन खोल के देखना है और आपको पता चल जाएगा कि आप कहां गलती कर रहे थे, ठीक है। नोट्स आप डाउनलोड कर पाएंगे, लेकिन सिर्फ वो नोट्स के भरोसे नहीं रहना है, आपको अपने खुद के नोट्स भी बनाने हैं। स्कोर कार्ड मिलेगा, हाँ जी बिल्कुल, पीटीएम वाला माहौल यहां पर भी बनाए रखेंगे क्योंकि पेरेंट्स का साया बना रहना चाहिए, ठीक है। फिर ब्रिज कोर्स का एक्सेस भी आपको मिलेगा। ब्रिज कोर्स बेसिकली एक ऐसा कोर्स है जहां पर हम लोग बहुत बेसिक लेवल, मतलब हम लोगों ने सोच रखा है कि बच्चे को नहीं आता है, हम बिल्कुल बेसिक लेवल से आपको पढ़ा रहे हैं, तो इसका एक्सेस भी आपको मिल जाएगा इस कोर्स के साथ। साथ के साथ वन डीपीपी प्रिंटेड बुक मिल जाएगी जिसमें आपको क्लास 11th और 12th के बहुत सारे क्वेश्चन आपको यहां पर मिल जाएंगे और वो भी विद वीडियो सोल्यूशन। यानी कि जो मैं बोल रही थी ना कि आपको इतने क्वेश्चन प्रैक्टिस करने चाहिए, वो सब आपको यहां पर मिल जाएंगे। टेस्ट सीरीज मिल रही है, तो हर चीज आपके लिए बहुत अच्छे से यहां पर प्लान करी गई है neet 2025 के बैच के लिए भी और हमारे क्लास 11th वाले छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के लिए जो अभी अभी 10th से 11th में आए हैं, उनके लिए ब्रिज कोर्स बहुत फायदेमंद रहने वाला है, क्योंकि आप लोगों को पता है अच्छे से, है ना, कि हम 10th से 11th में आते हैं तो हमारे ऊपर एक प्रेशर सा आ जाता है, तो वो प्रेशर यहां पर फील नहीं होगा। हम बिल्कुल स्मूथली आपको उस ट्रांजिशन फेज से निकाल के लेके आएंगे। तो आप इन दोनों बैचेस को परचेज करने के लिए 40% डिस्काउंट आपको मिल रहा है बाय यूजिंग कोड BBS। ठीक है बच्चों, तो इस साल करते हैं अपनी पूरी मेहनत, है ना, इतनी मेहनत करेंगे, इतनी मेहनत करेंगे कि कभी रिग्रेट नहीं होगा कि हमने कोशिश नहीं करी। ठीक है, तो ऑल द बेस्ट बच्चों, और जहां से भी पढ़ो बस अच्छे से पढ़ना, इन चीजों को याद रखना, कंसिस्टेंट रहना अपनी चीजों में, क्योंकि डिटर्मिनेशन ऐसे होगा लेकिन फिर वो ऐसे भी जाएगा। अब यहां जाके जब आप उस कंसिस्टेंसी को उठाओगे ना, उस डिटर्मिनेशन को उठाओगे, तब आप बनोगे हीरो। ठीक है, तो वो चीज आएंगी, ऊपर नीचे अप्स एंड डाउन्स आते हैं, सबकी लाइफ में आएंगे, आपकी लाइफ में भी आएंगे, लेकिन आपको हार नहीं माननी है। ठीक है, तो ये स्ट्रैटेजी जरूर फॉलो करेंगे आप लोग, और ऑल द बेस्ट बच्चों, मिलते हैं। ठीक है, बाय बाय।